इस देश में शहीद होना बेकार है। यहां की सरकार को किसी की कोई चिंता नहीं। कोई काम विरोध के बिना होता है क्या कभी। यह व्यता है एक ऐसी पत्नी की जिसने नकसली हमले में अपना सुहाग खो दिया। यह शब्द दर्द के रूप में शहीद हेमराज की विरांग इम्राज शर्मा की पतनी उनकी दे से लिपट लिपट कर जो सवाल कर रही है वो सोचने लायक है कै सच मुझ CRPF के जवानों को यू बिना पूरी तयारी के जंगलों में भेज देना क्या जरूरी था? कोई काभी रोज के भी ना होता है क्या काभी शरम आती है मुझे इस इंदुस्तान की इस ऐसे अफशुरूपे जो आदे घंटे डेड़ वोड़ी चपतीस गड़ से चल करके सहीद का पार्तियु शरीर यहां घर पे आ गया तीन दिन से घर में कोराम मचा हुआ है और लोग कह दा दिया और खून चड़ाते वे यह भारत मात्रा के लिए सईध हो गए और बहुत बड़ा दर्द हुआ कि जब परसास्तिन का दिकारी यहां नहीं पहुंचे और मैं तो यह भी आगे से मानने वसंद्रा जी से निवेदन करूँगा कि एसी सादत के समय राजस्तान सरकार के पास कूप मिनिस्टर है वो भी अन्तेष्टी के समय एक मंत्री को यहां बेचाए